दिल्ली के प्रगती मैदान के भारत मंडपम में सबसे बड़े फूड इविंट का आयोजन किया जा रहा है प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी ने वर्ल्ड फूड इंडिया 2023 का उधगाटन किया बता दें कि इससे पहले वर्ल्ड फूड इंडिया का लोकारपन 2017 में हुआ था इसमें 918 किलो की खिचडी बनाने का वर्ल्ड रेकॉर्ड बनाये गया था बता दें कि इस बार के इस आयोजन में 80 देशों के महमान शामिल हुए हैं वहीं इस आयोजन में 200 से ज्यादा शेफ शिर्कत कर रहे हैं आपको बता दें पीए मोदी ने कहा पिछले 9 वर्षों में प्रसंस्कृत खाद्य पदार्थ के निर्यात में 150 प्रतिशत की वृद्धी हुई है भारत का क्रिशी निर्यात विश्व स्तर पर सातवे स्थान पर पहुँच गया है खाद्य छेत्र में ऐसा कोई छेत्र नहीं है जिसमें भारत ने प्रगती न की हो यह वृद्धी तेज लग सकती है लेकिन यह निरंतर और समर्पित प्रयासों का परिनाम है हमारी सरकार के कारेकाल में भारत ने पहली बार क्रिशी निर्यात नीती लागू की है पीएम मोदी ने कहा कि पूरे भारत में हमने लॉजिस्टिक्स और बुनियादी धांचे का एक नेटवर्क स्थापित किया है उन्होंने कहा फूड प्रोसेसिंग इंडस्ट्री से जुड़ा ऐसा कोई छेत्र नहीं है जिसमें भारत ने बृद्धी नदर्ज की हो ये फूड सेक्टर से जुड़ी हर कंपनी हर स्टार्टप के लिए सुनेहरा मौका है आपको बता दें कि इस आयोजन में इस बार सबसे लंबा डोसा बना कर गिनीज बुक ऑफ वर्ल्ड रिकॉर्ड बनाने का लक्ष रखा गया है ये कारिक्रम 3 से 5 नवंबर तक चलेगा कारिक्रम का समापन राश्ट्रपती द्रौपती मुर्मूदवारा किया जाएगा